चालू करो भाई रिकॉर्डिंग और डी एस पी थ्री हुआ या फिर डी एस पी टू हुआ, जिसमें अंदर वाले डी यूज़ हो रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, ठीक है? या फिर इसका दूसरा नाम होता है लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, ठीक है? लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। अब इनको high spin complex, low spin complex कैसे बोल रहे हैं, उसके लिए एक एग्जांपल समझिए। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल किसी में D6 configuration है ना। अब D6 configuration को फिल करने के दो मेथड हो सकते हैं। क्या? One two three four, two three four. एक बार तो ऐसे फिल कर दें, एक बार ऐसे फिल कर दें, है ना? ठीक है, एक बार सारे पेयर्ड कर दिए, एक बार नहीं किए। तो बताइए किसमें अंदर वाला डी यूज़ होगा, किसमें बाहर वाला डी यूज़ होगा, बताओ।
नीचे वाले में अंदर वाला ही होगा।
हाँ, नीचे वाले में अंदर वाला डी यूज़ हो जाएगा क्योंकि वो खाली है, है ना? नीचे वाले में अंदर वाला डी यूज़ हो जाएगा क्योंकि वो खाली है, है ना? और ऊपर वाले में डी खाली नहीं है तो बाहर वाला डी यूज़ होगा। अब बताओ तुम इनका इलेक्ट्रॉन्स का स्पिन चेक करो, किसमें स्पिन ज्यादा है, आउटर में या इनर में? इलेक्ट्रॉन का स्पिन किसमें ज्यादा है?
आउटर में।
आउटर में स्पिन ज्यादा है क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए उसको बोलते हैं हाई स्पिन। और इसमें स्पिन ज़ीरो होगा या फिर लो होगा, वन भी हो सकता है, मतलब एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह भी सकता है, जरूरी नहीं है कि ना रहे। तो इसलिए इसमें स्पिन कम हो जाता है क्योंकि इसमें अंदर वाला डी खाली करने के लिए हमें पेयरिंग करनी पड़ेगी, तो स्पिन कम हो जाएगा, इसलिए इसको लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। समझ में आई बात? बोलो।
हाँ सर।
सर
हाँ।
हाँ बोलो, बोलिए।
पर हम पर हम पूरा हमेशा भरते ना हमने कोई तो रूल का वायलेट किया ना इसमें।
क्या पूरा भरते हैं?
पहले सारे एक एक भर देते हैं उसके बाद पेयरिंग चालू करते हैं।
हाँ हाँ वो सब ठीक है, बट वो तो हम लोग उसमें तो तब करेंगे ना जब ईजी और टी टू जी रहेंगे, जब इनकी एनर्जी डिफर कर जाएगी तब हम लोग रूल्स फॉलो करेंगे। बट अभी मैंने सिर्फ समझाने के हिसाब से बताया।
मतलब वो ये ये तो इसकी वजह से हुआ ना अ, क्या बोलते हैं उसे स्ट्रॉन्ग लिगेंड।
ठीक। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
अभी मैंने ऐसा बताया इनर डी यूज़ करते हैं तो पेयर्ड हो जाते हैं ना तो ई जी टी टू जी वाला कॉन्सेप्ट भी बताएँगे, बाद में तो समझ आ जाएगा। ठीक है? तो इसलिए इसको लो स्पिन बोलते हैं क्योंकि इसमें स्पिन कम हो जाता है। दूसरे वाले को हाई स्पिन बोलेंगे क्योंकि इसमें स्पिन ज़्यादा है। चलिए, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरी इस पूरे चैप्टर की क्रिस्टल फ़ील्ड थ्योरी तो देखिए, हर थ्योरी के कुछ कुछ पॉस्टुलेट्स होते हैं। तो उस थ्योरी के भी कुछ कुछ पॉस्टुलेट्स है। तो क्या पॉस्टुलेट है वो मैं बता देता हूँ। पॉस्टुलेट ये रहे। दिख रहा है सभी को?
हाँ सर।
चलिए, अच्छी बात है। अब पॉस्टुलेट क्या है? क्रिस्टल फ़ील्ड थ्योरी CFT के पॉस्टुलेट क्या है? पॉस्टुलेट देखिए first postulate is ligands are treated as point charge in case of anion और dipole in case of neutral molecule मतलब देखो, हमारा लिगेंड या तो एनायन हो सकता है या मेरा लिगेंड न्यूट्रल हो सकता है ना। इसमें ऐसी बातें चल रही है। तो अगर लिगेंड मेरा एनायन होगा तो उसको एक पॉइंट चार्ज कंसीडर किया जाएगा और मेरा अगर लिगेंड न्यूट्रल होगा तो उसको एक डाइपोल कंसीडर किया जाएगा। मतलब सिंपल सा फंडा ये है कि लिगेंड अगर इलेक्ट्रॉन्स के पास आएगा, कौन से इलेक्ट्रॉन? सेंट्रल मेटल आयन के डी इलेक्ट्रॉन्स, डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स के पास आएगा तो लिगेंड उनको रिपेल करेगा। बस थ्योरी इतनी ही है CFT में बस इतना ही हमें समझना है कि हमारा लिगेंड जब भी सेंट्रल मेटल आयन या सेंट्रल मेटल एटम के डी इलेक्ट्रॉन्स के पास आएगा तो उन्हें रिपेल करेगा। अब इसमें बस डायरेक्शन का ही रोल हम लोग आगे पढ़ेंगे कि किस डायरेक्शन से आता है तो कितना रिपेल करता है, वही हमें आगे फ्यूचर में पढ़ना है। Second point, in case of coordination compound ligand approach the central atom and cause repulsion to the orbital of central atom. ठीक है, तो वही बात मैंने बोली थी कि वो अप्रोच करता है सेंट्रल एटम को और वहाँ पर रिपल्शन क्रिएट करता है। ठीक है, सेंट्रल एटम के ऑर्बिटल में, कौन से ऑर्बिटल में? डी ऑर्बिटल में। थर्ड पॉइंट है, due to the approach of ligand toward central atom the energy of outer orbital gets modified more than inner orbital. तो हम बोलते हैं कि जो हमारे आउटर ऑर्बिटल्स की एनर्जी होती है वो ज्यादा मॉडिफाइड होती है इनर ऑर्बिटल के कंपैरिजन में। आउटर ऑर्बिटल की एनर्जी इसलिए ज्यादा मॉडिफाइड होती है क्योंकि वो बाहर की साइड होते हैं और लिगेंड उनको ज्यादा रिपेल कर पाता है इसलिए। Fourth point, out of various orbital facing repulsion due to ligand, the repulsion faced by d orbital is most important as most of the coordination compound use d block metal as a central atom. तो देखो इन चारों पॉइंट का सिर्फ एक ही हमारा सार है या समरी है, क्या है कि भैया मेरा लिगेंड आएगा अलग अलग डायरेक्शन से आएगा, डायरेक्शन से कैसे आएगा वो हमें बाद में पढ़ेंगे हम लोग। और सेंट्रल एटम के जो डी ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको रिपेल करेगा। बस चारों पॉइंट का एक ही मतलब है। और वैसे भी हमें पोस्टुलेट याद तो रखने हैं नहीं, हमें ऐसा तो है नहीं कि भाई बोर्ड के अंदर जाके लिखना है, ठीक है। जो रिपीट कर रहे हैं बोर्ड में परसेंटेज के लिए वो चाहे तो याद रख सकते हैं चार पॉइंट, अदरवाइज देखो जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए तो सिंपल सा पॉइंट है। चारों पोस्टुलेट का एक ही समरी है कि भाई मेरा लिगेंड आएगा और सेंट्रल एटम के जो डी ऑर्बिटल है उनके जो इलेक्ट्रॉन्स है उनको रिपेल करेगा तो उनके एनर्जी में वेरिएशन आएगा। समझ में आई बात?
हाँ सर।
चलिए अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं शेप ऑफ डी ऑर्बिटल। वैसे तो तुम्हें पता ही है बट ठीक है, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ तो और ज्यादा आइडिया लग जाएगा। शेप ऑफ डी ऑर्बिटल्स क्या है शेप मेरे, देखो अब इसमें देखो हमारे पास पाँच तरह के डी ऑर्बिटल होते हैं, है ना, डी एक्स वाई। अब मैं, मैंने आज मैसेज कर दिया, मैं अलाउ नहीं करूँगा तो नहीं करूँगा आज। बच्चे बड़े मस्त हो गए हैं तुम्हारे बैच के, आते नहीं है टाइम पे। बाकी लोग जो आए हैं वो बेवकूफ थोड़ी है, टाइम पे क्लास आओ, डिसिप्लिन इंपॉर्टेंट है। शेप ऑफ डी ऑर्बिटल क्या है, D X Y D Y Z. एक बार मुझे जो लोग आए हैं उनकी तो मैं नाम देख लूँ ताकि अगर ये वापस आ जाए। हमारे पास कितने लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, है ना। विभूति, शांतनु, रुद्र, प्रखर, ओम, मुतासिम, अर्जुन, अनीश, आकाश, अभिषेक, ठीक है। चलिए तो अच्छा, अब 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 बहानेबाजी चल रही है, मैसेज आ रहे हैं, सर मेरे घर पे लाइट नहीं थी इसलिए नहीं आ पाया, झूठ है सब। शेप ऑफ डी ऑर्बिटल देखो, D X Y D Y Z D X Z है ना, ठीक है, ये तो तुम्हें पता ही है, शेप तो सारे पता ही है ना, ऐसे ऐसे शेप होते हैं X Y Y Z Z X square minus Y square D Z square के।
हाँ सर मालूम है।
अब, अब इस, हाँ ना, इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है, किनको हम टी टू जी बोल रहे हैं, किनको हम ई जी बोल रहे हैं, वो पता लगाना।
हाँ सर आपने बताया था।
तो देखो मैंने यहाँ पर नीचे साइड में लिखा भी है, साइड में लिखा भी है, वन टू थ्री वाले हैं उनको बोलते हैं टी टू जी ऑर्बिटल, और जो फोर फाइव वाले हैं उनको बोलते हैं ई जी ऑर्बिटल, ठीक है। जो वन टू थ्री वाले हैं उनको बोलते हैं टी टू जी ऑर्बिटल, और जो फोर फाइव वाले होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं ई जी ऑर्बिटल।
अब फोर फाइव वाले क्या है? D x square minus y square और डी जेड स्क्वायर इनको इजी बोलेंगे और जो वन टू थ्री है टी टू जी बस टी टू जी और ई याद रखें। देखो जो डी तीन एक जैसे वाले हैं, वो तो टी टू जी हो गए और जो दो अलग अलग वाले हैं जिनमें स्क्वायर स्क्वायर टाइप का कुछ आ रहा है, वो ई हो गए हैं, है ना? अब देखिए हमें क्या करना है अब हम स्प्लिटिंग नहीं, अब इंपॉर्टेंट है हमारे पास स्प्लिटिंग उसके लिए मैंने पहले ही बनाया हुआ है एक डायग्राम अब इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं splitting of d orbital in coordination number six पढ़ेंगे और एक कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में पढ़ेंगे, ठीक है? सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं क्या? Splitting of d orbitals in coordination number six. Coordination number six में हम लोग स्प्लिटिंग देख रहे हैं ना? तो अब देखो, ये अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ऑर्बिटल्स को अज्यूम करते हैं कि वो एक क्यूब के अंदर बने हुए हैं, है ना? अब मैंने यहाँ पर देखो एक क्यूब बनाया है और एक्सिस भी बना ली। एक्सिस थोड़े दिखने में अच्छी नहीं लग रही, पर मान लो ऐसा ही है। ये तो एक्स एक्सिस मान लो, इसको वाई एक्सिस मान लो और इस वाले को जेड एक्सिस मान लो, ऐसे मान सकते हैं,
हाँ।
हाँ सर।
है ना? अब इनके ऊपर लोब्स भी मैं बनाई देता हूँ, है ना? लोब्स दूसरे पेन से बनाए तो ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है, वो पेन दूसरा आया नहीं है, आ गया। ऐसे मैंने लोब्स भी बना दिए ना, ठीक है। अब देखो है क्या, अब लिगेंड्स देखो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो कितने लिगेंड होंगे?
छह रहेंगे।
छह लिगेंड छह लिगेंड रहेंगे।
छह लिगेंड होंगे।
तो छह लिगेंड हमेशा फेस सेंटर के डायरेक्शन से अप्रोच करेंगे, क्योंकि हमें शेप कौन सा जनरेट करना है? ऑक्टाहेड्रल शेप जनरेट करना है। तो मैं ऐसा अज्यूम करो कि जो मेरा सेंट्रल एटम है वो ओरिजिन पर बैठा है है ना? मतलब इस क्यूब के सेंटर पर, मतलब जो मैंने एक्सिस से ओरिजिन बनाया उस पर बैठा है। अब छह सेंटर मेरे, छह लिगेंड मेरे फेस के सेंटर से अप्रोच करेंगे ना, फेस के सेंटर से। मतलब ऐसा होगा, कैसा कि एक लिगेंड इधर ऊपर से आया, ऊपर वाले फेस सेंटर से, एक लिगेंड नीचे वाले फेस सेंटर से, एक लिगेंड इधर साइड वाले फेस सेंटर से, एक इधर वाले फेस सेंटर से, है ना? एक आगे वाले से आएगा वो अज्यूम कर लो, पीछे वाले से भी आ रहा होगा वो भी देख लेना। एक मतलब इधर से आएगा पीछे वाले से और एक आगे वाले से, ना? समझ गए? छह लिगेंड फेस के सेंटर से अप्रोच कर रहे हैं वो।
हाँ सर।
ठीक है?
हाँ सर।
अब इसमें देखो हमारे पास चीज़ें क्या क्या है है ना? ईजी ऑर्बिटल कौन से थे? ईजी ऑर्बिटल थे ये वाले, जिनमें एक्सिस के बीच में लोब्स होती है और टी टू जी वाले सॉरी टी टू जी वाले थे जिसमें एक्सिस के बीच में लोब होती है और ईजी वाले थे जिनमें एक्सिस पर ही लोब होती है। ठीक है? अब देखो क्या है सीन, हम लोग क्या करने वाले हैं? पहली चीज़ हम लोग एक दो पॉइंट यहाँ पर लिख देते हैं। पॉइंट क्या है? सबसे पहला पॉइंट हमारा कि ईजी में ई स्मॉल ही होता है है ना? हम लोग ऐसा लिखते हैं पहला point EG orbitals are pointed towards face center. ये सही बात है। जो ईजी का ऑर्बिटल है उनकी लोब्स एक्सिस पर ही है तो वो फेस सेंटर की तरफ़ पॉइंट हो रही है सारी लोब्स। बोलो।
हाँ।
हाँ सर।
सेकंड पॉइंट ईजी जो है वो मेरे दो है। कौन से? D x square minus y square और D z square. D x square minus y square में कितनी लोब है?
दो लोग है।
अब चार है ना।
चार लोग।
चार।
चार हाँ मतलब हाँ।
डी जेड स्क्वायर में दो तो टोटल कितनी हो गई? सिक्स लोब्स
यस सर
ठीक है। और ऐसे हम लोग टी टू जी में बात करें तो टी टू जी में क्या है? D x y D y z D z x सभी में कितने कितने लोब्स है?
दो लोब्स।
चार चार लोब्स है। दो नहीं है, चार है।
चार है। अच्छा हाँ।
चार लोब तो कितने लोब्स हो गए? ट्वेल्व लोब्स मेरी हो गई, ठीक है। चलिए। अब देखो हमारा जो सीन है ना वो कुछ ऐसा है। कैसा? आ, मैं सीन क्रिएट कर देता हूँ। हमारा सीन कुछ ऐसा है। यहाँ पर सेंट्रल एटम बैठा है है ना? यहाँ पर सेंट्रल एटम बैठा है और ऐसे हम लोग अप्रोच कर रहे हैं।
एक ऊपर एक्सिस है, एक नीचे एक्सिस है ना। सपोज़ करें ये प्लस एक्स वाली डायरेक्शन है, ये माइनस एक्स वाली। ये डायरेक्शन मान लीजिए प्लस वाई वाली, ये माइनस वाई वाली, ऐसा ही कुछ कुछ मान लो। एक प्लस जेड वाली, एक माइनस जेड वाली। हमारे जो लिगेंड्स आ रहे हैं वो ऐसे आ रहे हैं, ऐसा ही सीन है कुछ।
हाँ।
हाँ सर।
लिगेंड्स ऐसे हमारे अप्रोच कर रहे हैं, है ना। तो अब सिंपल सी बात है कि रिपल्शन किनको ज़्यादा फील होगा, ईजी या टी टू जी? कौन से ऑर्बिटल्स को रिपल्शन ज़्यादा फील होगा, ईजी वालों को या टी टू जी वालों को?
ईजी वालों।
ईजी वालों को डायरेक्ट रिपल्शन फील होगा क्योंकि हमारे लिगेंड भी फेस सेंटर से आ रहे हैं और ईजी के ऑर्बिटल भी फेस सेंटर की तरफ़ ही पॉइंटेड है। तो बस यही बात समझनी है कि हमारा जो एक चीज़ और लिख देता हूँ, जो ओरिजिन है वो क्यूब का सेंटर है ना, क्यूब सेंटर। मतलब ये बात समझ में आती है ना सभी को कि ईजी को ज़्यादा रिपल्शन फेस होगा, टी टू जी को कम होगा? बोलो।
हाँ सर।
अगर ये बात समझ आती है तो फिर बस, फिर हमारा हो गया सब कुछ। क्लियर है इतना सभी को? क्योंकि ईजी ऑर्बिटल फेस के सेंटर की तरफ़ पॉइंट कर रहे हैं और मेरे लिगेंड भी फेस सेंटर से ही अप्रोच कर रहे हैं। ये जो फेस सेंटर है हमारे यहीं से अप्रोच करें। समझ में आई बात इतनी? बोलो।
हाँ सर।
हाँ सर।
चलिए ठीक है, तो इसकी जो थ्योरी है, जो मैंने इतना बोला उसको मैंने थ्योरी में भी लिखा हुआ है, तो ये थ्योरी सुन लो इसकी सारी, है ना, जो मैंने बोला है सब लिखा है इसमें। देखो क्या है इसमें, मैंने लिखा है the various orbital of central atom may be imagined in an imaginary cube. The six lobe of EG orbital may be taken to be pointed towards all six face center of the cube, whereas 12 lobes of T2G orbital may be taken as pointing towards the center of 12 edges of the cube. ये बात समझ आई? Whereas the 12 lobes of T2G orbital may be taken as pointing towards the 12 edges, center of 12 edges of the cube.
हाँ sir.
मतलब अगर मान लो तुम देखो एक्स वाई एक्सिस देखो, इसमें अगर मैं डी एक्स वाई बनाऊँ तो डी एक्स वाई की लोब्स कहाँ पॉइंट करेगी? इमेजिन करो थोड़ा। एक्स वाई एक्सिस में अगर मैंने एक्स वाई प्लेन देखो, इसमें एक्स वाई एक्सिस मैंने बना रखे हैं, इसमें एक्स वाई प्लेन को देखो और इमेजिन करो अगर मैं डी एक्स वाई बनाऊँ तो उसकी लोब्स कहाँ पॉइंट करेगी?
बोलो, कहाँ पॉइंट करेगी इसकी लोब्स?
एग्जैक्ट
एजेस को।
एजिस के सेंटर पे पॉइंट करेगी, एजिस के सेंटर पे। ये बात क्लियर है सभी को? ये समझ आती है वाली बात?
हाँ सर।
हाँ सर हाँ।
ठीक है, हम बोलते हैं, देखो वही चीज मैंने लिखी है यहाँ पर, क्या कि भैया अगर तुमने आ, वापस से मैं पढ़ देता हूँ, जस्ट सिक्स लोब्स, यहाँ से पढ़ रहा हूँ ना, यहाँ से, the six lobes of EG orbital may be taken to be pointed towards all six face center of the cube, whereas 12 lobes of T2G orbital may be taken as pointing towards the center of 12 edges of the cube. मतलब EG की जो लोब्स है वो फेस सेंटर को पॉइंट करेगी और जो T2G की 12 लोब्स है वो 12 एजेस के सेंटर पे पॉइंट करेगी। छह फेस सेंटर है तो छह की छह लोब्स EG की फेस सेंटर को पॉइंट करेगी। क्यूब में 12 एजेस होता है तो उनके 12 एज सेंटर होंगे, तो एज सेंटर पे मेरी T2G की लोब्स पॉइंट करेगी। इतनी बात समझ आती है?
हाँ सर।
हाँ।
अब यहाँ, यहाँ से पढ़ रहा हूँ मैं आगे। When six number of ligands approach octahedrally towards central atom, EG orbital face direct repulsion at zero degree angle. एकदम हेड टू हेड रिपल्शन होगा, जिस डायरेक्शन पे लोब है उसी डायरेक्शन से लिगेंड आ रहे हैं। Due to approach of ligand while the T2G orbital face lesser repulsion. Obviously T2G orbital को लेसर रिपल्शन फेस होगा क्योंकि वो 45 डिग्री एंगल पर चले गए हैं। ब्रैकेट में लिखा भी है मैंने 45 डिग्री एंगल। बोलो,
हाँ सर।
हाँ।
समझ आती है इतनी बात सभी को?
सर लोन पेयर सर वो लिगेंड का अप्रोच का डायरेक्शन कौन सा है मतलब सेंट्रल एटम की तरफ?
अरे भाई कहाँ से उठ के आए हो, ये दिया था टाइम पे क्लास आते नहीं हो तो यही होगा। जो भी मेरा लो ये क्यूब है, क्यूब में फेस सेंटर की डायरेक्शन से लिगेंड अप्रोच करेगा, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ आगे पीछे।
ठीक है सर।
फिर मैंने लिखा है अर्लियर, अब देखो यहाँ पर लिखा है नीचे मैंने earlier these five d orbital were degenerate, मतलब क्या मतलब है उसका?
सबका एनर्जी सेम था पहले।
हम्म, पहले सभी का एनर्जी सेम था। Earlier these five d orbital were degenerate, but due to the approach of ligand they split into two set T2G comma EG.
Now filling of electron will be in accordance with Aufbau Hund's rule, है ना? तो यहाँ पर क्या होगा कि अब हमारे जो एनर्जी सेट है वो एनर्जी तो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई है। ईजी का एनर्जी ज़्यादा हो गया है टी टू जी का एनर्जी कम हो गया है। ईजी का ज़्यादा क्यों हुआ? क्योंकि उसको ज़्यादा रिपल्शन मिला, रिपल्शन ज़्यादा मिलेगा तो उसका एनर्जी ज़्यादा हो जाएगा। बट हम लोग इलेक्ट्रॉन्स को अभी भी ऑफबाउ, पॉली, हुंड्स वगैरह सारे रूल को फॉलो करेंगे, ठीक है? नीचे मैंने लिखा भी है कैसे फॉलो करना है। अब देखो नीचे वाली ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बच्चे ज़रूर कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी। क्या? First, second and third electron go to T two G orbital each, but the fourth electron may go to EG orbital or pair up with T2G orbital depending upon the value of pairing energy and delta naught. अब इसका क्या मतलब है मैं तुम्हें अभी समझाऊँगा, है ना, कि भैया हमारे पास ऐसा सीन है, क्या क्या सीन है हमारे पास, देखो रफली रफली बता देता हूँ कि हमारे पास पाँच डी ऑर्बिटल थे, उनकी एनर्जी स्प्लिट हो गई, चले गए नीचे टी टू जी है। अब नीचे वाली एनर्जी कम है, ऊपर जा रहे हैं तो एनर्जी बढ़ रहा है, तो पहले तीन इलेक्ट्रॉन तो टी टू जी में ही फिल होंगे क्योंकि पहले कम एनर्जी वाले में फिल होते हैं ना। समझ में आ रही है बात? अब <clears throat> फोर्थ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा?
हाँ सर।
फोर्थ इलेक्ट्रॉन ईजी में जाएगा या फिर टी टू जी के साथ ही फिल होगा? फोर्थ इलेक्ट्रॉन ईजी में जाएगा या टी टू जी के साथ ही फिल होगा, ये डिसाइडिंग फैक्टर है। और ये कौन डिसाइड करेगा?
पेयरिंग एनर्जी और डेल्टा नॉट.
हाँ, पेयरिंग एनर्जी और डेल्टा नॉट। और एक्चुअल में हम लोग देखो, हम लोग पेयरिंग एनर्जी या डेल्टा नॉट से नहीं बताते, हम लोग किससे बताते हैं? हम तो लिगेंड की स्ट्रेंथ से बताते हैं।
Strength of ligand.
लिगेंड की स्ट्रेंथ ज्यादा है, जबरदस्त रिपेल कर रहा है, तो रिपेल करके इन, इनके एनर्जी का गैप बहुत ज्यादा कर देगा, तो इलेक्ट्रॉन नीचे ही पेयर हो जाएगा, ऊपर जाएगा ही नहीं, क्योंकि एनर्जी का गैप बहुत ज्यादा हो गया है। तो हम लोग वैसे बताते हैं। तो देखो इसमें हम लोग ऐसे बोलते हैं, हाँ बोलो,
Sir sir delta naught क्या होता है?
हाँ बता रहा हूँ बता रहा हूँ बता देखो हम लोग इसमें ऐसा बोल देंगे कि हमारे पास क्या थे, हमारे पास डी जनरेट ऑर्बिटल थे पाँच, है ना, वन टू थ्री फोर, है ना, पाँच डी जनरेट ऑर्बिटल थे। फिर जैसे ही थोड़ा बहुत लिगेंड इनको फील हुआ, लिगेंड का स्ट्रेंथ, तो ये पाँचों का एनर्जी बढ़ गया, one two three four five. फिर क्या होता है, फिर हम लोग ये रेफरेंस पॉइंट लगा के बोलते हैं कि कुछ ऊपर चले गए, कुछ नीचे चले गए। ऊपर जाने वाले कौन है, ईजी, और नीचे जाने वाले कौन है, टी टू जी। तो देखो इनके नीचे मैं कुछ कुछ बातें लिख देता हूँ। जैसे ये क्या है, ये है Five degenerate orbitals in absence of ligand field. मतलब लिगेंड बिल्कुल है ही नहीं तो ये पाँच डीजनरेट ऑर्बिटल थे, है ना? और अब लिगेंड का फील थोड़ा थोड़ा लिगेंड आया है तो लिगेंड का कुछ कुछ स्ट्रेंथ सभी को फील हो रहा है तो सबका एनर्जी बढ़ गया। तो यहाँ पर हम लोग क्या बोलेंगे? Five degenerate degenerate orbitals in the presence of symmetrical ligand field. मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पर लिगेंड ने ऑक्टाहेड्रली एकदम अप्रोच नहीं कर लिया है। लिगेंड बहुत दूर है तो सभी को एकदम सिमेट्रिकल लिगेंड फ़ील्ड फील हो रहा है पाँचों के पाँचों को तो सबका एनर्जी एक जैसा इंक्रीज हुआ है। बट जब लिगेंड एकदम ऑक्टाहेड्रली अप्रोच किया तो यहाँ पर लिखते हैं हम लोग splitting splitting due to octahedral approach of ligand. अब लिगेंड धीरे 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 पास आ रहा है तो ऑक्टाहेड्रली वो पास आ रहा है तो ईजी को धीरे धीरे ज़्यादा रिपल्शन फील होने लगेगा और टी टू जी को धीरे धीरे कम रिपल्शन फील होने लगेगा। तो इसलिए इनमें एनर्जी में स्प्लिटिंग आ गई है। तो ये नीचे वाले हैं, ये तो कौन है? टी टू जी ऊपर वाले कौन है? ईजी ईजी का मतलब D X square minus Y square और D Z square T two G का मतलब D X Y D Y Z और डी जेड एक्स ठीक है? अब इन दोनों के बीच का जो एनर्जी गैप होता है उसको क्या बोलते हैं?
Delta naught
delta not ये ओ का मतलब होता है ऑक्टाहेड्रल ठीक है? और जो ये वाला एनर्जी गैप है, इतना इसको बोलते हैं 0.6 डेल्टा नॉट और इस वाले को बोलते हैं 0.4 डेल्टा नॉट. तो दोनों मिलकर क्या हो गए? 0.6 और 0.4 मिलकर क्या हो गया? पूरा एक डेल्टा नॉट हो गया। बट जो नीचे वाला होता है, उसके नीचे माइनस साइन लगाते हैं हम लोग। माइनस साइन बस ये इंडिकेट करता है कि जो हमारा रेफरेंस पॉइंट था, उससे ये नीचे चला गया है, ठीक है? और इस रेफरेंस पॉइंट को क्या बोलते हैं?
Berry center.
Berry centre, ठीक है?
Barycentre
अब देखो, यहाँ पर हमारी कंडीशन क्या है? हमारी कंडीशन हमारे को जितना भी सोचना है ना कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में हमें जितना भी सोचना है, वो सिर्फ़ फोर्थ इलेक्ट्रॉन के बारे में ही सोचना है। बस अगर हमें वो पता चल गया, हमारा क्वेश्चन हो गया, बात खत्म। पहले तीन इलेक्ट्रॉन तो टी टू में टी टू जी में ही जाएँगे अकॉर्डिंग टू ऑफ़ वो रूल है ना? कि पहले कम एनर्जी वाले में जाते हैं, फिर एक एक इलेक्ट्रॉन सभी में आ गया, फिर ही पेयरिंग स्टार्ट होगी। अब फोर्थ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? टी टू जी में जाएगा ईजी में जाएगा? वो हम लोग कैसे बताते हैं? हम लोग बोलते हैं इफ़ कंडीशन क्या है? If delta naught greater than P P का मतलब क्या है?
Pairing energy
pairing energy अब बोलते हैं हम लोग कि अब इलेक्ट्रॉन देखो, तीन इलेक्ट्रॉन फिल कर दिए।
Pairing energy
अब चौथा इलेक्ट्रॉन या तो पेयर होगा या ऊपर ईजी में जाएगा। ध्यान से सुनो मेरी बात। तीन इलेक्ट्रॉन डाल दिए टी टू जी में, अब चौथा इलेक्ट्रॉन टी टू जी में ही पेयर होगा या ईजी में जाएगा, वो डिपेंड करेगा कहाँ पर कम एनर्जी लग रही है। अब मेरा ऊपर जाने के लिए एनर्जी चाहिए मुझे डेल्टा नॉट, पेयरिंग करने के लिए चाहिए एनर्जी पी। कौन सी एनर्जी कम है यहाँ पर? कौन सी एनर्जी कम?
pairing energy कम है।
पेयरिंग एनर्जी कम है, मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर हो जाएगा क्योंकि पेयरिंग एनर्जी कम है। तो हम बोलेंगे then fourth electron goes to T two G, वो पेयर हो जाएगा टी टू जी में। But if delta naught is less than P, अब पेयरिंग एनर्जी ज्यादा है बट डेल्टा नॉट कम है, तो हम लोग क्या बोलेंगे? Then fourth electron goes to EG. समझ में आई बात या नहीं आई?
सर ये पहला वाला वाप, मतलब वापस बताइए।
अरे मैं बोल रहा हूँ कि हमारा सारा फंडा सिर्फ इतना ही है कि फोर्थ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है ना। जैसे मान लो डी में फाइव इलेक्ट्रॉन है, तो पहले तीन इलेक्ट्रॉन तो नीचे टी टू जी में फिल हो जाएँगे, वन टू थ्री, ठीक है, इतनी बात समझ आती है।
हाँ सर।
अब फोर्थ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा वो डिपेंड करेगा एनर्जी पर। देखो ऊपर ईजी में जाने के लिए उसके पास डेल्टा नॉट की एनर्जी होनी चाहिए, क्योंकि ईजी और टी टू जी में एनर्जी गैप है डेल्टा नॉट का, या फिर उसको नीचे ही पेयर होना है तो उसके पास एनर्जी होनी चाहिए पी एनर्जी के इक्वल, पी मतलब पेयरिंग एनर्जी। अब चेक करेंगे हम लोग कौन सा एनर्जी कम है, वही काम होगा। अगर डेल्टा नॉट कम है पेयरिंग एनर्जी से तो ऊपर चला जाएगा, और अगर पेयरिंग एनर्जी कम है डेल्टा नॉट से तो नीचे पेयर हो जाएगा। तो पहला केस था डेल्टा नॉट ज्यादा था, पेयरिंग एनर्जी कम थी, तो चौथा इलेक्ट्रॉन नीचे ही पेयर हो गया टी टू जी में। अगर पेयरिंग एनर्जी ज्यादा है डेल्टा नॉट कम है तो चौथा इलेक्ट्रॉन ऊपर ईजी में चला जाएगा। समझ आ रही है?
हाँ सर। यस सर समझ।
अब देखो हम लोग कभी भी पेयरिंग एनर्जी और डेल्टा नॉट से नहीं देखते हैं, है ना, क्योंकि हमें थ्योरेटिकली तो हमें पता नहीं है ना पेयरिंग एनर्जी ज्यादा है या कम है। हम लोग सिंपल लिगेंड की स्ट्रेंथ से देखते हैं। अगर लिगेंड पावरफुल है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो हम लोग क्या बोलेंगे? Simple अब हम लोग कैसे देखते हैं? हम लोग सिर्फ़ एक ही तरीके से देखते हैं। क्या? If if S F L तो क्या होता है? कौन सा केस अप्लाई होगा?
पेयरिंग होएगा।
और डब्ल्यू एफ़ एल है तो?
Delta naught less than P.
ये बात है ना इन जनरल है ना, क्योंकि तुम्हें भी पता होगा ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में बहुत उल्टी सीधी चीज़ें होती है, कभी क्या हो जाता है, कभी क्या हो जाता है ना। तो हम लोग strong field weak field ligand से देखते हैं कि भैया स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड है डेल्टा not बहुत ज़्यादा होगा तो नीचे ही पेयर हो जाएगा। वीक फ़ील्ड लिगेंड है तो डेल्टा not कम होगा क्योंकि उसने ज़्यादा रिपेल नहीं किया है तो ऊपर चला जाएगा। समझ आ रही है बात? बोलो।
हाँ सर।
हाँ।
चलिए, अब हम लोग आगे पढ़ते हैं क्या फैक्टर्स अफेक्टिंग डेल्टा not कौन कौन से फैक्टर्स है जो हमारे डेल्टा not को अफेक्ट करेंगे? ठीक है नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग डेल्टा not ठीक है स्प्लिटिंग को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करने वाले हैं, है ना? डेल्टा not है ना स्प्लिटिंग को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करने वाले हैं। अब देखो हम लोग क्या बोलते हैं, सबसे पहला इसमें इफ़ेक्ट फैक्टर है क्या? नेचर ऑफ़ लिगेंड ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है नेचर ऑफ़ लिगेंड हम लोग इसमें लिखते हैं क्या we have two types of ligand कौन कौन से? Strong field ligand and weak field ligand है ना? अगेन मैं यहाँ पर सेम बात लिख देता हूँ एस एफ़ एल के लिए क्या? एस एफ़ एल के लिए डेल्टा not ज़्यादा होता है पी से और डब्ल्यू एफ़ एल के लिए डेल्टा not कम होता है पी से, ठीक है? अब वही बात, सर हमें कैसे पता चलेगा स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड है या वीक फ़ील्ड है, मैं कैसे पता लगाऊँ? तो क्या मेथड होता है पता लगाने का? ये मैसेज कर रहा है इब्राहिम कि सर आप दूसरे बच्चों से पूछ लो, मेरे यहाँ बार बार लाइट जाती है। क्या बोले यार अब तुमको, कहाँ जाती है वही लाइट, ऐसे कौन सी जगह रह रहे हो तुम? बोलो भाई, तुमसे ही पूछने को बोला है उसने।
बताओ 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 उसके दोस्त।
आती है उसके यहाँ कभी कभी।
मोस्टली उसके यहाँ पे सबसे ज़्यादा जाती है लाइट।
कहाँ पर है उसका, वहाँ कहाँ है?
ओल्ड पनवेल में रहता है।
क्या करें तुम्हारा? देखो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ना, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज हमें कंप्लीटली रटना है ना, इसमें हम लोग लिगेंड के स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं ना, क्योंकि हम डायरेक्टली तो बता नहीं सकते लिगेंड की शक्ल देखिए और बोल दे अरे ये तो स्ट्रांग है, ये ज्यादा रिपेल करेगा। हमें उसके लिए एक स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज हमें याद करनी पड़ेगी, ठीक है। क्या है सीरीज के अंदर? I minus, B R minus, S two minus, S C N minus, C L minus, N O minus, N three minus, फिर अगेन इधर से लिखना स्टार्ट कर रहा हूँ ना मैं, F minus, O H minus, oxalate, H two O, ठीक है।
सर पूरा कंटिन्यूड है ना?
हाँ हाँ एकदम ऐसा ही चल रहा है। अभी मैं एकदम एरो एरो बना के और बता दूंगा।
ठीक है सर।
P Y, N H three, E N, by pi, N O two minus, P P H three, C N minus, C O, मतलब ऐसा चल रहा है ये ना, यहाँ से खत्म हुआ तो इधर स्टार्ट हो गया है ना, फिर यहाँ से खत्म हुआ तो इधर स्टार्ट हो गया है, समझ रहे हो?
हाँ सर।
ऐसा चल रहा है यू, है ना। आ, या फिर इसको वैसे तो समझ आ ही गया होगा तुम्हें, या फिर इसको हम लोग ऐसा बोल देते हैं क्या, इसके पीछे भी ऐसा एरो बना देते हैं कि ये ऐसा चल रहा है। देखो एक बार ये ऑर्डर एक बार एनसीईआरटी में भी देख लेना, हो सकता है कुछ एक दो चीजें ज्यादा कम हो तो वहां से तुम इसमें ऐड कर सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं ऑर्डर तो ठीक है, ऑर्डर तो लिख लिया, बट हमें कैसे पता लगेगा कौन स्ट्रांग है कौन वीक है? तो हम लोग क्या बोलते हैं इसमें, ये वीक है, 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 ये वीक है।
एच टू होता
H2O तक क्या है?
वीक है।
H2O तक वीक है, ठीक है।
वीक है।
लिगेंड का स्ट्रेंथ बढ़ रहा है, है ना। आई माइनस सबसे वीक लिखा है हमने, सीओ हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग टाइप लिखा है ना, तो H2O तक वीक है, उसके बाद वाले सारे क्या है, स्ट्रॉन्ग है। तो इसी के रिगार्डिंग मैं कुछ पॉइंट्स लिख देता हूं वापस से। क्या? Ligands up to H2O मतलब इंक्लूडिंग है ना? Including it are considered as WFL ये सारे वीक है। हमें रटनी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ एकदम रट्टा बेस बिल्कुल। दूसरा पॉइंट क्या है हमारा? पहला पॉइंट है दूसरा point in general in general ligands with donor atom X O S are WFL and with donor atom N C P R S F L मतलब इन जनरल मैंने बात करी कि halogen oxygen sulphur donor atom हो जनरली तो वो वीक फ़ील्ड होते हैं जनरली और नाइट्रोजन कार्बन फास्फोरस ये वाले जनरली स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड मेरे होते हैं। ठीक है? नेक्स्ट पॉइंट वैसे तो हम लोग बाद में भी देख लेंगे बट अभी एक बार लिखवा देते हैं। हम लोग बोलते हैं specially with cobalt three plus ion most most of the ligand behave as SFL ठीक है? हम बोलते हैं कि कोबाल्ट थ्री प्लस के साथ जनरली जो लिगेंड्स होते हैं वो एसएफएल की तरह ही काम करते हैं, है ना? अब देखो मैं तुम्हें एक दो एग्जांपल्स बताता हूँ, उससे तुम्हें ज़्यादा समझ आएगा, है ना? अभी तक हम लोग पहला लिखा रहे हैं अफेक्टिंग में, फ़र्स्ट पॉइंट ही लिखा है बस मैंने, नेचर ऑफ़ लिगेंड, उसी में ही कर रहे हैं सारी बातें। जैसे मान लो मैंने कोई क्वेश्चन लिखा ना, सपोज़ करें मैंने क्वेश्चन लिखा क्या कि कोबाल्ट है थ्री माइनस डिटरमाइन हाइब्रिडाइजेशन। अब देखो यही तो हमारा डिफरेंस था वीबीटी में और CFT में। वीबीटी में हमें हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन का रिक्वायरमेंट हुआ करता था, होना करता था ना। यार यहाँ पर है ना पहला वाला पॉइंट, हम लोग थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करते हैं इस पॉइंट को, मेरे को कुछ लोचा लग रहा है।
हम लोग ऐसा लिखते हैं क्या? Specially with cobalt three plus ion some WFL कौन कौन से? ऑक्सीजन डोनर है ना? एक्ट एज एसएफएल कि जो एसएफएल वाले हैं, वो तो एसएफएल की तरह काम कर ही रहे हैं। ऐसे डब्ल्यूएफएल जिसमें ऑक्सीजन डोनर एटम है, वो भी एसएफएल की तरह ही काम करेगा। अब इसमें हमें हाइब्रिडाइजेशन पता लगानी है ना? तो मैंने क्या बोला कि वीबीटी के अंदर तो क्या होता था, हमें एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन का रिक्वायरमेंट होता था, उससे हम हाइब्रिडाइजेशन देख पाते थे। बट यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो यहाँ पर देखो हमारे पास है क्या? सॉल्यूशन मैं बताता हूँ कैसे करना है क्वेश्चन को, देखो। हम बात करते हैं ये क्या है? C O C two O four two minus whole three और इधर थ्री माइनस है ना? तो यहाँ से हमने देखा तो कोबाल्ट किसमें है? प्लस थ्री में है कोबाल्ट। बोलो।
हाँ सर।
हाँ सर।
कोबाल्ट में इसमें है, कोबाल्ट मेरा प्लस थ्री में है, हमें पता चल गया कोबाल्ट मेरा प्लस थ्री में, ठीक है। और जो मेरा लिगेंड है, लिगेंड कौन है? ऑक्सलेट है मेरा लिगेंड।
ऑक्सिलेट
Oxalate ion.
Oxalate ion किसकी तरह वर्क करेगा यहाँ पर?
बाइडेंटेट
स्ट्रॉन्ग फील्ड
एसएफएल क्योंकि ऑक्सीजन डोनर है, कोबाल्ट थ्री प्लस में स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड की तरह बिहेव करेगा, है ना? अब स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड का मतलब क्या हो गया? Delta naught greater than P मतलब पेयरिंग तो हो जाएगा इसमें, क्योंकि पेयरिंग एनर्जी कम है, इसलिए पेयरिंग हो जाएगा।
पेयरिंग हो जाएगा।
अब देखो कोबाल्ट थ्री प्लस कैसा दिखता है? Three D six, four S zero, four P zero, ऐसा दिखता है कोबाल्ट थ्री प्लस।
हाँ सर।
हाँ।
और यहाँ पर एक चीज़ और है, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है।
हाँ सर।
तो अब देखो ऐसा होगा, हम लोग ऐसा ही फील करेंगे, हमेशा ऐसा फील करने का आदत डालो। ई जी नीचे, टी टू जी नीचे। अब छह electron, one two three four five six, ठीक है। ऐसा सिक्स इलेक्ट्रॉन नीचे का नीचे ही फिल हो गया क्योंकि पेयरिंग एनर्जी कम थी।
हाँ सर।
अब डी खाली रह गए आगे वाले, अंदर वाले डी खाली रह गए।
Yes sir.
अब देखो सिंपल सी बात है, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो पॉसिबिलिटी हाइब्रिडाइजेशन की दो ही है, या तो sp3d2 या फिर D2sp3। अब हमें पता है पेयरिंग हो गई तो अंदर की डी खाली रह गए, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया?
D two S P three sir.
D2sp3। समझ में आई बात?
बोलो।
नहीं सर ये नहीं समझा कि D two S P three और S P three D two में कैसे आपने वो किया।
देखो नहीं समझे ना, अब वही है बच्चों वाले मेथड से बताना पड़ेगा। अब देखो तुम ऐसा लिख लो, तुम्हारे पास डी थे, अज्यूम करो डी ऐसा था, ये एस था, ये पी था। अब टी टू जी मतलब ये छह इलेक्ट्रॉन ऐसे फिल हो गए, ये मान लो ये वाले टी टू जी है, मानना क्या ऐसे ही है, और ये वाले इजी हैं दो। बोलो जो कम एनर्जी वाले मतलब वो अंदर वाले हैं, ऐसे ही तो होते हैं, पहले हम कम एनर्जी के लिखते हैं, फिर इधर जाते हैं ज्यादा एनर्जी के लिखते हैं ना।
हाँ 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 समझ गया समझ गया।
कम एनर्जी मतलब अंदर वाले टी टू जी वाले हैं, बाहर वाले ई जी वाले हैं। अब एक दो तीन चार पाँच छह, छह लिगेंड ने डोनेशन दिया, तो अब हाइब्रिडाइजेशन क्या दिख रहा है तुम्हें,
ठीक है अभी समझा।
समझ गया, D two S P three. तो ऐसे हम लोग करेंगे, ठीक है। तो देखो पहला पॉइंट लिखा है अभी तक हमने nature of ligand, factors affecting delta naught में पहला पॉइंट था nature of ligand. Nature of ligand कैसे अफेक्ट करेगा डेल्टा नॉट को, क्लियर है?
हाँ सर।
हाँ।
हाँ sir.
Point, point number second, type of central atom. Central atom कैसे अफेक्ट करेगा, तो हम लिखते हैं, हमने इसमें डायरेक्टली हम लोग लिखेंगे क्या, with 4D and 5D series metals WFL also behave as SFL। मतलब हमें ये जो, जो ये सारी बातें देखनी है SFL, WFL वाली, वो सिर्फ 3D series metal में ही देखनी है। अगर 4D और 5D series के सेंट्रल मेटल एटम आते हैं डी ब्लॉक के, तो उसमें सारे लिगेंड किसकी तरह बिहेव करेंगे,
Strong field ligand.
Strong field ligand की तरह। Third point, third point is oxidation state of central atom. Oxidation state of central atom. अब इसमें हम लोग क्या लिखते हैं, इसमें हम लोग लिखते हैं higher is the positive oxidation state of central atom more likely to form the inner D complex or low spin complex.
देखो, इसने बोला है कि जितना ज़्यादा पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, उतना ही ज़्यादा उसकी टेंडेंसी होगी लोअर डी कॉम्प्लेक्स या लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाने की, है ना? इनर डी कॉम्प्लेक्स या लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। क्यों? हम लोग एक चीज़ में ऐसा भी लिख सकते हैं फॉर एग्जांपल कि nickel plus four is more likely to form D2sp3 complex, whereas Ni2 plus form sp3d2 complex. कोई मुझे एक्सप्लेन करेगा ऐसा क्यों हो रहा है? बोलो।
सेम मेटल का प्लस फोर में स्टेट हाइयर है ना इसके लिए वो इनर डी ऑर्बिटल और कॉम्प्लेक्स बना रहा है।
अरे वो तो ठीक है, वो तो मैंने ही लिखा है ऊपर यहाँ पर।
सर उसमें निकल फोर प्लस में थ्री डी सिक्स वाला है तो वो सिक्स इलेक्ट्रॉन मतलब अंदर के टी टू जी में छः के छः रख के दो डी उसके फ्री हो सकते हैं और टू प्लस में मतलब थ्री डी एट रहेगा।
देखो, मैं बताता हूँ तुम्हें, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जितना ज़्यादा पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट होगा उसमें से उतने ही इलेक्ट्रॉन निकलते जाएँगे।
हाँ सर।
ऐसा ही होगा ना? जितना ज़्यादा पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट होगा उसमें से उतने ही इलेक्ट्रॉन निकल गए, और जितने इलेक्ट्रॉन निकलते जाएँगे अंदर वाला डी उतना ही खाली होता जाएगा। बोलो,
हाँ सर।
हाँ सर। हाँ।
जितना पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट होगा अंदर वाला डी उतना ही खाली होगा। अंदर वाला डी जितना खाली होगा लोन लिगेंड आएगा और अंदर वाले डी में अपना इलेक्ट्रॉन लोन पेयर डोनेट करेगा और इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। समझे?
Yes sir.
चलिए अच्छी बात है। तो देखो एक्चुअल में तो पहले वाले दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। टाइप ऑफ़ सेंट्रल एटम देखना है, फोर डी फाइव डी आए तो सभी एस एफ एल, और पहला पॉइंट तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है नेचर ऑफ़ लिगेंड। चलिए अच्छी बात है, समझ आ गया इतना। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं क्या, क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी, इसको हम लोग बोलेंगे C F S E, crystal field stabilization energy. क्या होता है ये? तो हम लोग बोलते हैं it is the energy released, it is the energy released due to the formation of complex compound under ऑक्टाहेड्रल ब्रैकेट में लिख देता हूँ, और स्क्वायर प्लेनर भी हो सकता है या फिर टेट्राहेड्रल भी हो सकता है, बट हमने अभी तक ऑक्टाहेड्रल की बात करी इसलिए उतना ही लिखा है मैंने। It is the energy released due to the formation of complex compound under octahedral ligand field. हम देखो सिंपल सी बात है, ये बोलना चाह रहा है <clears throat> कि हमारी रिएक्शन क्या हो रही है। हमारी रिएक्शन ऐसी हो रही है, हमारे पास मेटल एटम था, सिक्स लिगेंड थे और उन्होंने कॉम्प्लेक्स बना लिया एम एल सिक्स। कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हुआ तो जो डेल्टा एच होगा रिएक्शन का वो क्या होगा? <clears throat> क्या होगा वो?
नेगेटिव।
वो क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगा। जो डेल्टा एच है रिएक्शन का वो नेगेटिव होगा और वो सी एफ एस ई होगा। समझ गए? ये मतलब है सी एफ एस ई का। अब सी एफ एस ई हम लोग निकालते कैसे हैं? देखो ऐसे ही निकालते हैं। हमने अभी तक क्या पढ़ा है, हमने अभी तक ऐसा पढ़ा है, देखो रफ रफ बता देता हूं मैं कि हमारे पास पांच ली-, पांच डीजनरेट ऑर्बिटल थे, स्प्लिटिंग हुआ तो क्या हुआ, दो ऊपर चले गए जिनको ईजी बोल रहे थे, तीन नीचे आ गए जिनको हम लोग टी टू जी बोल रहे थे। ठीक है, ये बैरी सेंटर था, यहाँ से जो डिफरेंस था ये था पॉइंट सिक्स डेल्टा नॉट, यहाँ से ये डिफरेंस था point four delta naught, but negative था क्योंकि रेफरेंस पॉइंट से नीचे जा रहा है। हम लोग सी एफ एस ई क्या लिखते हैं, हम लोग सी एफ एस ई लिखते हैं minus zero point four delta naught into N T two G plus zero point six delta naught into N E G plus X P. X into P लिखा है वो, है ना, दिख रहा है इतना सभी को?
हाँ सर।
अब किसका मतलब क्या है वो देखो, where N T two G का मतलब क्या है, number of electrons filled in T two G orbital. N E G का मतलब क्या है, number of electrons filled in EG orbital. ठीक है, पी का मतलब क्या है बोलो?
Pairing energy.
P का मतलब है पेयरिंग एनर्जी। डेल्टा नॉट का मतलब है octahedral splitting energy. X important है, सबसे इंपॉर्टेंट एक्स ही है। एक्स कोई मुझे बता सकता है एक्स क्या है?
एक्स क्या होता है?
एक्स्ट्रा पेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहते हैं ना।
हम्म। इसका मतलब होता है एक्स्ट्रा नंबर ऑफ़ पेयर्स, है ना? पेयर्स लिखा है मैंने, याद रखना। Extra number of pairs formed due to the ligand strength, है ना? ये होते हैं मेरे एक्स। अब एक्स को समझाने के लिए मैं एक दो एग्जांपल लेऊँगा अभी, है ना? ऐसे समझ नहीं आएगा एक्स, ठीक है? जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं क्या बोलता हूँ, एग्जाम्पल नंबर वन, हमारे पास डी फोर कॉन्फ़िगरेशन है। अब डी फोर कॉन्फ़िगरेशन दो तरह से फिल हो सकता है, जब एस एफ एल के साथ हो तब, और जब डब्ल्यू एफ एल के साथ हो तब, ठीक है? ऐसा करते हैं हम लोग, ऐसा नहीं लिखते हम लोग, हमेशा पहले डब्ल्यू एफ एल को ही करेंगे। जब डब्ल्यू एफ एल के साथ हो तब, जब एस एफ एल के साथ हो तब। तो देखो क्या है हमारे पास, ऐसे हैं टी टू जी और ई जी, बोलो।
हाँ सर।
अब जब डब्ल्यू एफ एल है तो पेयरिंग होगी या नहीं होगी,
नहीं, पेयरिंग नहीं हुई।
है ना? तो देखो लिगेंड ऐसे फिल होंगे, वन टू थ्री फोर, और जब एस एफ एल है तो वन टू थ्री फोर। इसमें तो एक्स का वैल्यू जीरो, क्योंकि लिगेंड की स्ट्रेंथ की वजह से कुछ एक्स्ट्रा पेयरिंग नहीं हुई है, और इसमें एक्स का वैल्यू बताओ, एक्स का वैल्यू
one.
one. Extra number of pairs formed due to ligand strength, तो लिगेंड स्ट्रेंथ की वजह से एक्स्ट्रा पेयर्स कितने बने हैं, वन बने हैं, इसलिए इसमें एक्स का वैल्यू हो गया वन, ठीक है। एक और एग्जांपल लेता हूं, डी सिक्स। अब जैसे डी सिक्स को हम लोग विथ डब्ल्यू एफ एल देखें या फिर विथ एस एफ एल देखें ना, देखते हैं दोनों को देखते हैं। अब डब्ल्यू एफ एल तो ऐसा ही होगा, one two three four five six ऐसा होगा।
हाँ सर।
एस एफ एल कैसा होगा, one two three four five six. इसमें एक्स का वैल्यू कितना है,
वन।
जीरो ही होगा ना?
ज़ीरो होगा। अरे लिगेंड की स्ट्रेंथ की वजह से हुई थी क्या वो पेयरिंग?
नहीं सर।
वो तो अपने रूल से ऑफबाउ पॉली उनकी वजह से हो गई पेयरिंग।
टू होगा।
लिगेंड लिगेंड ने थोड़ी कुछ करने को कर, करा है जिससे पेयरिंग हुई है। बोलो।
टू होगा ना क्योंकि पहले ऊपर वाले में भी एक तो भर रहा था वैसे भी और यहाँ पे हमने दो एक्स्ट्रा भरे हैं नीचे।
हम हम अभी तक सिर्फ़ डब्ल्यू एफ एल के लिए ही बात कर रहे हैं बस, एस एफ एल पे नहीं आए।
अच्छा तो ज़ीरो लिखा तो है।
ज़ीरो हो गया ऊपर वाले में, नीचे वाले में एक्स का वैल्यू कितना होगा?
नीचे टू होगा।
यहाँ पर एक्स का वैल्यू टू होगा। इसमें लिखा है देखो एक्स की डेफिनेशन वापस से पढ़ो, extra number of pairs formed due to ligand strength. तो देखो जो एक्स्ट्रा पेयर बने हैं ना वो तो दो ही बने हैं, क्योंकि एक तो ऑलरेडी बन ही रहा था, डब्ल्यू एफ एल में भी एक बन गया, तो एस एफ एल में एक्स्ट्रा कितने बने? एक्स्ट्रा कितने बने?
टू बने।
दो बने। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लो डी सेवन था, डी सेवन में अगेन हम लोग बोलते हैं विथ डब्ल्यू एफ एल और विथ एस एफ एल। समझ आ रही है एक्स का वैल्यू हम लोग कैसे निकाल रहे हैं? डब्ल्यू एफ एल में देखो one two three four five six seven, S F L में देखो one two three four five six seven. ठीक है, ये फिल करना तो आ रहा है ना, S F L W F L में फिल कैसे कर रहे हैं?
हाँ।
हाँ सर।
अब डब्ल्यू एफ एल में एक्स का value
zero.
Zero, S F L में एक्स का वैल्यू
वन।
वन।
वन। तो एक्स का वैल्यू निकालना आ गया सभी को।
सर वो डी सिक्स में एस एफ एल में टू क्यों आया?
हाँ सर।
मतलब ऊपर में एक पेयरिंग है इसके लिए दो आया ना, अलग से दो पेयरिंग हुई।
हाँ, अलग से दो पेयरिंग हुए। एक्स्ट्रा पेयर्स कितने बने एस एफ एल की वजह से? तो एक्स्ट्रा दो बने ना, एक तो ऑलरेडी डब्ल्यू एफ एल में भी बन ही रहा था।
हाँ हाँ ठीक है सर।
ठीक है, चलो यहाँ पर एक पॉइंट लिख देता हूं मैं स्टार मार्क करके, क्या higher, higher is the magnitude of CFSE of a complex indicates the greater stability of complex. ठीक है, जितना ज्यादा सीएफएससी का मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा, जितनी ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी, उतना ही मेरा कॉम्प्लेक्स क्या बनेगा, स्टेबल बनेगा। समझ गए? बोलो।
हाँ सर।
चलिए, अब हम लोग है ना, हम लोग ऐसे कुछ चीज़ें देखते हैं। टेबल बना के मैं बताता हूँ। टेबल का कुछ पोर्शन मैं फिल करूँगा, बाकी तुम्हें फिल करना है ना? क्या है? कितने कॉलम बनाए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच कॉलम बनाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। Column number one. Column number one यहाँ पर छोटा सा बना देते हैं ईसी का। कॉलम नंबर टू भी छोटा सा बना देते हैं लिगेंड का। कॉलम नंबर थ्री थोड़ा बड़ा बनाएँगे। Column number four five almost छोटा छोटा बना देते हैं। ठीक है। अब देखो, इसमें क्या क्या हम लोग लिखेंगे ऊपर। इसमें टेबल में एक साइड लिखेंगे ईसी मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इधर लिखेंगे लिगेंड नेचर, इधर लिखेंगे electronic configuration in T two G and E G, इधर लिखेंगे उसका सी एफ एस सी जिसका फॉर्मूला थोड़ी देर पहले बताया था, फिर लिखेंगे हम लोग हाइब्रिडाइजेशन, है ना। अब देखो हमारे पास क्या क्या ईसी हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या क्या हो सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास देखो डी जीरो हो सकता है, डी वन हो सकता है, डी टू हो सकता है, डी थ्री हो सकता है, ठीक है। एक तो ये हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो मैं तुम्हें बताऊँगा, है ना, ये मैं बताऊँगा क्योंकि ये सिंपल है, इसलिए जो सिंपल चीज है वो मैं बताऊँगा, जो मुश्किल है वो तुम्हें खुद से करनी है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास कॉन्फ़िगरेशन क्या हो सकता है, डी फोर हो सकता है, डी फाइव हो सकता है, डी सिक्स हो सकता है, ठीक है। तो D four, D five, D six, इनको थोड़ा और डिटेल में हम लोग देखेंगे, जो कि तुम करोगे क्योंकि थोड़ा अलग है तो तुम करो। लास्ट के कौन बच गए, कौन बच गए लास्ट के?
अब अगेन लास्ट के बच गए एक जैसे लोग कौन कौन डी अच्छा डी सेवन भी तो है डी सेवन को तो मैं भूल ही गया। कोई बात नहीं डी सेवन भी लिख लेते हैं। अब जो लास्ट के बच गए बेकार बेकार कौन कौन D eight D nine D ten ठीक है D D eight D nine D ten में कुछ ज़्यादा खास है नहीं। बट अभी हम लोग टेबल बनाएँगे तो तुम्हें सारा फंडा क्लियर हो जाएगा। अब देखो क्या है। देखो कॉन्फ़िगरेशन है ना, हमारा क्या है? आवाज़ आ रही है सभी को?
हाँ sir.
हाँ सर आ रही
अब देखो D zero D one D two D three इनमें लिगेंड के नेचर का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ऐसे ही D eight D nine D ten में भी लिगेंड के नेचर का फ़र्क नहीं पड़ता। कोई बोलेगा, सर, कैसी बातें कर रहे हो? अरे देखो लिगेंड के नेचर का फ़र्क कौन से इलेक्ट्रॉन से पड़ना शुरू होता है?
Fourth electron.
fourth electron के
Fourth electron.
fourth electron से ही ना। D one D two D three में तो क्या है, कोई सा भी लिगेंड हो टी टू जी को तो तीन इलेक्ट्रॉन देने ही देने हैं हमको। बोलो। तो ठीक है पह, पहले वाले तीन इलेक्ट्रॉन तक कोई फ़र्क नहीं पड़ा, वो बात हमने मान ली सर आपकी।
हाँ सर।
बट आप D eight D nine D ten में ऐसा क्यों बोल रहे हो? अरे देखो, ध्यान से सुनो। मैं अलग अलग तरीके से भरता हूँ डी एट को, है ना? मैं डी एट को फिल कर रहा हूँ, एक बार डी एट को फिल कर रहा हूँ डब्ल्यू एफ़ एल के मेथड से, एक बार डी एट को फिल कर रहा हूँ एस एफ़ एल के मेथड से, है ना? देखो डी एट में फिल करता हूँ डब्ल्यू एफ़ एल से, ऐसा एक और आएगा। One, two, three, four, five, six, seven, eight, ऐसा होगा?
हाँ सर।
हाँ सर।
एस एफ़ एल से फिल किया one two three four five six S F L से छह इलेक्ट्रॉन तो पहले नीचे आ जाएँगे सारे। बोलो।
हाँ हाँ सर।
हाँ सर।
फिर वन टू कुछ चेंज आया?
नहीं।
नहीं आया ना चेंज? तो ऐसा ही उसमें भी ऐसा ही होगा। किसमें? डी नाइन डी टेन में भी। तो D eight D nine D ten में भी लिगेंड की स्ट्रेंथ का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये बात क्लियर है?
हाँ सर।
चलिए। तो हम ये याद रखें कि D zero D one D two D three D eight D nine D ten में लिगेंड की स्ट्रेंथ का कोई भी फ़र्क हमें नहीं पड़ता है। तो ठीक है, इनमें नहीं पड़ता तो बाकी में दो कॉलम बनाएँगे। एक बार लिगेंड डब्ल्यू एफ़ एल है तो क्या होगा, एक बार एस एफ़ एल है तो क्या होगा, एक बार डब्ल्यू एफ़ एल है तो क्या होगा एस एफ़ एल है तो क्या होगा डब्ल्यू एफ़ एल है तो क्या होगा एस एफ़ एल है तो क्या होगा डब्ल्यू एफ़ एल है तो क्या होगा एस एफ़ एल है तो क्या होगा।
अब देखो कॉन्फ़िगरेशन फिल करना है हमें तो हम लोग बोलेंगे डी ज़ीरो में कॉन्फ़िगरेशन कैसा आएगा? टी टू जी में ज़ीरो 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 इलेक्ट्रॉन और ई जी में भी ज़ीरो ज़ीरो इलेक्ट्रॉन, क्योंकि भैया डी ज़ीरो है इसलिए सी एफ़ एस सी भी ज़ीरो होगा, क्योंकि ना ही कोई पेयरिंग हुई है, ना ही कुछ हुआ है। देखो सी एफ़ एस सी का फॉर्मूला है ना, मैं एक बार लिख भी देता हूँ कहीं बार बार। ये फॉर्मूला याद है क्या सभी को सी एफ़ एस सी का? ये जो लिखा है मैंने, ये रहा।
नहीं थोड़ा भूल जा
एक बार इस फॉर्मूले को साइड में कहीं पेन पेपर पे लिख लो, क्योंकि फिर मैं तो जल्दी जल्दी कर दूँगा। लिख लो इस फॉर्मूले को, फिर अभी मैं करूँगा, फिर तुम सब लोग सोचोगे क्या हो रहा है।
हाँ लिख लिया सर।
हाँ सर लिख लिया।
लिख लिया? चलिए। अब देखो सी एफ़ एस सी की वैल्यू कैलकुलेट करें तो वो ज़ीरो आएगी, है ना? ठीक है? अब अंदर वाले सारे डी खाली हैं तो हम यूज़ करेंगे और हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? D two S P three बोलो। क्योंकि हमने पढ़ा है।
हाँ सर।
कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में हाइब्रिडाइजेशन या तो sp3 d2 या d2 sp3 अंदर वाले डी सभी में खाली है। देखो D zero D one D two D three सभी में अंदर वाले डी क्या रहेंगे?
खाली रहेंगे।
खाली रहेंगे। तो हाइब्रिडाइजेशन फिक्स हो गया D two S P three अब डी वन हुआ तो टी टू जी में वन ज़ीरो ज़ीरो और ई जी में ज़ीरो ज़ीरो इलेक्ट्रॉन। CFSE क्या होगा? कैलकुलेट कर रहा हूँ, देखो माइनस में zero point four delta naught. क्योंकि देखो ईजी में नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन ज़ीरो है पेयरिंग कुछ एक्स्ट्रा हुई नहीं है टी टू जी में सिर्फ़ नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन एक है तो minus four point four delta naught आ जाएगा सीएफएससी का वैल्यू
हाँ सर।
अब ऐसे ही डी टू में टी टू जी के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? वन वन ज़ीरो ईजी में ज़ीरो ज़ीरो ये आएगा माइनस में zero point eight delta naught समझे?
हाँ सर।
ऐसे ही टी टू जी में अगर डी थ्री हुआ तो वन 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 और ईजी में ज़ीरो ज़ीरो और ये आ जाएगा माइनस में one point two delta naught. इतना क्लियर है?
हाँ सर।
चलिए अच्छी बात है। इतना तुम लोगों को क्लियर है तो अच्छी बात है। अब ये बाकी जो दिख रहे हैं ना, ये करो तुम लोग। तुम्हें फिल करने हैं, तुम्हें मैं टाइम दे रहा हूँ। पाँच मिनट का टाइम दे रहा हूँ, जल्दी जल्दी करो, फिर मैं एक्सप्लेन करूँगा, है ना? करो जल्दी से।
करें हम लोग स्टार्ट बोलो।
हाँ सर।
देखो, अब सबसे पहले D eight D nine D ten को देख लेता हूँ मैं ना। तो देखो D eight D nine D ten में भी लिगेंड स्ट्रेंथ का कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर यहाँ पर तुम टी टू जी को देखोगे तो कैसा आएगा? टू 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 और ई जी कैसा आएगा? वन वन ये two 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 one one लिख रहा हूँ, ये समझ आ रही है या नहीं आ रही?
आ रहा है सर।
हाँ सर।
समझ आ रहा है सर।
हाँ तो समझ आ रहा है।
ऐसे ही T two G E G nine में लिखूँगा तो two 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 one. ऐसे ही T two G E G ten में लिखूँगा तो आएगा two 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 two. ऐसा होगा? अगर इनका सी एफ एस देखें तो कैलकुलेट कर सकते हो तुम लोग, ये माइनस में 1.2 डेल्टा नॉट आएगा, ये माइनस में 0.6 डेल्टा नॉट आएगा और ये आएगा ज़ीरो। हाइब्रिडाइजेशन देखें तो देखो अंदर वाला डी तो किसी में खाली है ही नहीं ना, तो हाइब्रिडाइजेशन तीनों में क्या होगा? सही लिखा है मैंने, sp3d2 होगा। बोलो।
क्लियर है?
हाँ सर।
हाँ सर।
हाँ सर।
हाँ सर।
अब D4 से शुरू करते हैं। D4 में देखो, अगर WFL हुआ तो T2G में होगा वन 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 और EG में होगा वन और ज़ीरो। कोई पेयरिंग नहीं होगी WFL है तो ऊपर चला जाएगा मेरा इलेक्ट्रॉन। अगर SFL हुआ तो क्या होगा? बताओ।
T two one
pairing हो जाए।
T to जी में two one one
one
two one one और ज़ीरो ज़ीरो।
हाँ।
और ज़ीरो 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 हाँ।
वन वन ज़ीरो ज़ीरो, है ना? अब तुम यहाँ पर देखो, एक्स्ट्रा पेयरिंग हो गई है एस एफ़ एल में तो एक्स का वैल्यू कितना हो गया?
One.
One
one हो गया।
वन। तो एस एफ़ एल में जो वैल्यू आएगा सी एफ़ एस सी का आएगा minus one point six delta naught plus P, क्योंकि एक्स का वैल्यू क्या हो गया है? वन हो गया है। तो ये सी एफ़ एस सी के वैल्यूज़ तो कैलकुलेट कर सकते हो।
हाँ सर।
तो डब्ल्यू एफ़ एल के केस में हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3d2 क्योंकि अंदर के दो डी खाली नहीं है, और एस एफ़ एल के केस में हाइब्रिडाइजेशन होगा अंदर के दोनों डी खाली है, इसलिए sp d two s p three.
हाँ।
Clear?
हाँ sir.
Again D five वाला केस सेम है, वन वन वन, ई में आएगा one one. S F L वाले केस में टी टू जी क्या होगा? टू टू वन, ई जी क्या होगा? ज़ीरो ज़ीरो।
हाँ सर।
ये कैलकुलेट कर लेना, ये तो आएगा ज़ीरो सी एफ़ एस सी और इसमें आएगा माइनस में two point zero delta naught plus two P. Two क्यों आया है आगे? क्योंकि दो एक्स की वैल्यू टू हो गई ना, दो एक्स्ट्रा पेयर्स बने। अगेन इसमें हाइब्रिडाइजेशन sp3d2 और इसमें हाइब्रिडाइजेशन d2sp3 क्योंकि अंदर के दोनों डी खाली है। D6, D6 में क्या होगा? D6 में होगा T2G क्या होगा बोलो?
Two one one one.
Two one one.
Two one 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 है ना? और इसमें टी टू जी क्या होगा?
Two two two.
Zero zero है ना? निकालोगे वैल्यूज़ निकालोगे तो आएगा माइनस में ज़ीरो पॉइंट ये डेल्टा नॉट और ये आएगा माइनस में two point four delta naught plus में टू पी होगा क्योंकि दो ही तो एक्स्ट्रा पेयर बने हैं।
four
Again S P three D two और ये आएगा D two S P D seven D seven में देखो जो एस एफ़ एल वाला केस है ना डी सेवन में, उस पर मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ, ठीक है। डब्ल्यू एफ़ एल वाला केस लोगे डी सेवन में तो टी टू जी क्या होगा और ई जी क्या होगा,
T two G two two one होगा।
और इसमें टी टू जी ई जी क्या होगा,
T T T two G two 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 होगा और ई जी वन
two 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 one.
वन ज़ीरो होगा, है ना। अब निकालो ये, इसमें आएगा माइनस में zero point eight delta naught और इसमें आएगा माइनस में one point eight delta naught plus P. Hybridization बताओ, ऊपर वाले में तो same sp3d2 आएगा, नीचे वाले में क्या आएगा?
नीचे वाले में आएगा D two S P three अब कोई बोलेगा, sir D two S P three क्यों आया?
T.
अंदर के दोनों डी तो खाली नहीं है। तो यहाँ पर एक बात लिख देता हूँ मैं, क्या? इस इलेक्ट्रॉन को लेकर क्या? कि this electron is transferred to some outer empty orbital by ligand strength. हम बोलते हैं कि जो एक इलेक्ट्रॉन बचा है, ये आउटर डी ऑर्बिटल में भेज दिया जाता है लिगेंड स्ट्रेंथ की वजह से। ऊपर नहीं हुआ है। देखो, ऐसा ही सेम केस है ना, हमारा यहाँ पर भी है, ये रहा। एक इलेक्ट्रॉन है इसमें। बट इसमें लिगेंड मेरा वीक है, इसलिए इसको हम लोग बाहर नहीं भेज पाए, इसलिए यहाँ पर ऐसा हुआ। तो देखो, यहाँ पर हमारी कॉमन थ्योरी एक जनरेट हो गई। क्या? कॉमन थ्योरी क्या जनरेट हो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में, कि जिसमें लिगेंड स्ट्रेंथ का फ़र्क नहीं पड़ता था, वो D zero D one D two D three थे और D eight D nine D ten थे। तो D eight D nine D ten में तो S P three D two है डी ज़ीरो से डी थ्री तक हमेशा D two S P three है। अब जिनमें लिगेंड स्ट्रेंथ का फ़र्क पड़ रहा था वो D four D five D six D seven थे। उसमें फिक्स है थ्योरी डब्ल्यू एफ़ एल हुआ तो S P three D two और एस एफ़ एल हुआ तो एस एफ़ एल हुआ तो क्या होगा?
D two S P three
D two S P three तो इसी चीज़ को हम लोग नोट डाल के लिख देते हैं, फिर हम लोग हमारी क्लास खत्म करते हैं यहाँ पर। क्या है नोट मेरा? नोट का पॉइंट ये है, हम लोग बोलते हैं क्या? फ़र्स्ट एक ही पॉइंट लिखूँगा क्या नोट में? In octahedral complexes in octahedral complexes D zero to D three हुआ तो क्या होगा? S P three D two S P three और D eight to D ten हुआ तो क्या होगा? S P three D two और D four to D seven हुआ तो उसमें डिपेंड करेगा लिगेंड का स्ट्रेंथ क्या है डब्ल्यू एफ़ एल है या एस एफ़ एल है। डब्ल्यू एफ़ एल है तो क्या होगा?
S P three D two
S P three D two और एस एफ़ एल हुआ तो D two S P three समझ गए?
S P three two D two
बोलो।
हाँ सर हाँ सर।
हाँ सर।
तो हमने स्प्लिटिंग पढ़ ली कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में जितनी बातें करनी थी कर ली। अब हमारे पास क्या है? ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग के बाद एक टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग है, फिर हमारी एक स्क्वायर प्लेनर स्प्लिटिंग है, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन करेंगे, है ना? किसमें क्या होगा, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस को देखेंगे।
सर जो हमारा डी फाइव में एक जगह जीरो आया था उसका सिग्निफिकेंस क्या है? वो एग्जिस्ट नहीं करेगा क्या?
ज़ीरो तो ज़ीरो तो बहुत जगह है डी ज़ीरो में भी ज़ीरो आया है डी फाइव में भी ज़ीरो आया है डी टेन में भी ज़ीरो आया है। एग्जिस्ट नहीं करेगा मतलब हमने एनर्जी को हमेशा रिलीज़ होने के टर्म्स में पढ़ा है कि एनर्जी रिलीज़ हो रही है बट इसमें एनर्जी रिलीज़ नहीं हो रही है, बस ऐसा ही है। एग्जिस्ट क्यों नहीं करेगा? करेगा बिल्कुल, ऐसा थोड़ी होता है। चलिए हमारा होमवर्क क्या है? देखो होमवर्क मैं नेक्स्ट वीक में ही डिस्कस करूँगा, क्योंकि इस वीक तुम्हारा टेस्ट है क्या संडे को?
नेक्स्ट वीक के संडे।
नेक्स्ट वीक के संडे।
ठीक है है ना? तो नेक्स्ट वीक के संडे से पहले पहले हम लोग आईनिक डिस्कस कर लेंगे। तो देखो मैं होमवर्क में पहले ही बता देता हूँ, हमारा मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक का जो फ़र्स्ट लेक्चर होगा, है ना? First lecture of next week, है ना? उसमें हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, मैं बोल देता हूँ तुम्हें पहले ही exercise one ionic equilibrium elementary ही करेंगे क्योंकि वही पढ़ा है अभी तक, वो कंप्लीट डिस्कस करेंगे और आयनिक टू भी हम लोग कंप्लीट डिस्कस करेंगे। अब है ना, ध्यान से सुन ले मेरी बात, आयनिक वन टू थ्री ऐसे दिया है उसमें, है ना, ionic elementary one, ionic elementary two, ionic elementary three, तो तीनों के लिए ही एप्लीकेबल है ये सब। आयनिक वन टू थ्री की एक्सरसाइज वन तीनों ही complete, ionic one two three की एक्सरसाइज टू तीनों ही कंप्लीट, ठीक है। अब कोई ये ना सोचे कि सर मैं तो आयनिक वन करके ले आया बस, नहीं, आयनिक वन टू थ्री तीनों ही है उसमें, तीनों का ही एक्सरसाइज वन और तीनों का ही एक्सरसाइज टू। चलो ठीक है, फिर बाकी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ते हैं। यार ये तो मेरा स्क्रीन उल्टा हो गया, मैं तो वैसे ही पढ़ा रहा था। ठीक है।